नमस्कार। Adarsh Shikshan Sansthan Jodhpur द्वारा आयोजित ऑनलाइन शिक्षण में सभी भैया बहनों का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आज हम कक्षा सप्तमी का पाठ सोलह, भोर और बरखा पढ़ेंगे। इस पाठ का कुछ अंश हम पहले वीडियो में पढ़ चुके हैं। आज इस कविता का हम दूसरा भाग पढ़ेंगे। पहले भाग में हमने देखा था कि किस प्रकार से मैया यशोदा भोर भोर का अर्थ होता है सुबह हो जाने पर श्री कृष्ण भगवान को मैया यशोदा उठाती है और सुबह का जो मौसम है वो कैसा सुहावना होता है उसके बारे में बताया था। अब है दूसरा भाग, उसमें हम देखेंगे कि सावन के महीने में वर्षा होती है और मौसम कैसा सुहावना हो जाता है और उस समय जो चारों दिशाएँ हैं वो हरी भरी और मन भावन अर्थात मन को प्रिय लगने वाली होती है। और उस ऋतु में श्री कृष्ण भगवान ने आने का कहा है। तो मीराबाई कह रही है कि सावन के आते ही उन्हें श्री कृष्ण के आगमन का संदेश हुआ है, उनको ऐसी खबर हुई है। तो आज हम इस पाठ को पढ़ेंगे। बरसे बदरिया सावन की, सावन की मन भावन की, सावन में उमंगियो मेरो मनवा, भनक सुनी हरि आवन की। बच्चों, बदरिया का अर्थ है बादल, मन भावन का अर्थ है मन को भाने वाला, मन को प्रिय लगने वाला। उमंगियों का अर्थ होता है मन में एक नई ही उमंग जागृत होती है, मन आनंदित हो जाता है, उत्साह से परिपूरित हो जाता है। मेरो मनवा यानी कि मनवा यानी मेरा मन, भनक, भनक का अर्थ होता है खबर या कोई समाचार, खबर, सूचना। सुनी हरि आवन की, हरि का अर्थ बच्चों यहाँ से कृष्ण भगवान से है और आवन का अर्थ है आने की। तो यहाँ पर मीराबाई कह रही है कि बरसे बदरिया सावन की, कि जब सावन के बादल बरसते हैं तो वो बड़े ही मन को लुभावने होते हैं, मन को अच्छे लग, अच्छे लगते हैं। सावन की जो बारिश है वो मन को बड़ी ही प्रिय लगती है, आनंदित कर देती है। सावन में उमंग्यो मेरो मनवा, और मीराबाई कह रहे हैं कि सावन के अंदर जब वर्षा होती है तो मेरा मन बड़ा ही हर्ष उल्लास के साथ बड़ा ही आनंदित हो जाता है, प्रसन्न हो जाता है, क्योंकि सावन के महीने में हरि अर्थात श्री कृष्ण भगवान ने आने का कहा था कि मैं आऊँगा। उमड़ गुमड़ चहु दिस से आया, दामिनी दमके झर लावन की। और जैसे ही सावन का महीना आता है, चहु दिस, चहु दिस का अर्थ होता है चारों दिशाओं में उमड़ घुमड़ करके बादल, आकाश में बादल गिर जाते हैं, चारों दिशाओं में बादल गिर जाते हैं। दामिनी, बच्चों दामिनी का अर्थ होता है बिजली, दमके यानी चमके, झर लावन की यानी कि लाव, झर यानी झड़ी, बारिश की झड़ी लग जाती है। सावन के महीने में चारों तरफ, चारों दिशाओं में बिजलियां चमकती है, उमड़ घुमड़ करके बादल छा जाते हैं और वर्षा की झड़ी लग जाती है। नन्ही नन्ही बूंदन मेहा बरसे, शीतल पावन, शीतल पवन सुहावन की, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, आनंद मंगल गावन की। आगे मीराबाई कह रहे हैं कि नन्ही नन्ही बूंदन मेहा बरसे, मेहा का अर्थ होता है मेह, जिसे हम अपनी क्षेत्रीय भाषा के अनुसार बोलते हैं। वर्षा, बरसात भी बोलते हैं, वर्षा भी बोलते हैं और मेह भी बोलते हैं। तो के कवयित्री यहाँ पर कह रही है मीराबाई कि सावन के महीने में जो वर्षा हो रही है वो छोटी छोटी बूंदों के रूप में गिर रही है और पवन यानी हवा, जो हवा है वो बड़ी ही शीतल यानी ठंडी और सुहावनी लग रही है। ठंडी पवन चल रही है तो वो बड़ी ही सुहावनी लग रही है, मन को प्रिय लगने वाली। मीराबाई आगे कह रही है कि मीरा के प्रभु गिरधर नागर, आनंद मंगल गावन की। मीराबाई कह रहे हैं कि मीरा के जो प्रभु हैं अर्थात श्री कृष्ण भगवान गिरधर, बच्चों गिरधर श्री कृष्ण को इसलिए कहते हैं क्योंकि उन्होंने पहाड़ को अपने अंगुली पर धारण किया था। गिरी यानी पर्वत और धर यानी उन्होंने धारण किया था, तो उनका नाम हो गया गिरधर। तो मीराबाई कह रहे हैं कि मेरे जो प्रभु है जिन्होंने पहाड़ को अपने अंगुली पर धारण किया था, वो अब आ गए हैं। सावन का महीना है और प्रभु भी आ गए हैं तो प्रकृति भी बड़ी ही आनंदित होकर के उनका स्वागत कर रही है और उस स्वागत में मैं भी आनंद और मंगल के गीत गा रही हूँ। बच्चों, इस पाठ में सावन के महीने के साथ साथ श्री कृष्ण भगवान के आगमन पर किस तरह से मीराबाई आनंदित हो जाती है, प्रसन्न हो जाती है और संपूर्ण जो प्रकृति है वो भी प्रसन्न हो जाती है तो उसका यहाँ पर वर्णन किया गया है। आज इसी वीडियो में अपना ये पाठ समाप्त होता है। धन्यवाद।